जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जनवरी माह के 9 जनवरी और 10 जनवरी के कुंभ राशिफल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहने वाले हैं, इन दो दिनों में क्या-क्या परिवर्तित ग्रह नक्षत्र कर रहे हैं, कौन से योग निर्मित हो रहे हैं और वो आपके लिए कैसे दिनों का निर्माण कर रहे हैं, तो सब कुछ हम जानेंगे कि इन दो दिनों में शिक्षा, व्यापार, करियर, प्रेम संबंध, विवाह संबंध, पारिवारिक जीवन सभी के बारे में विस्तार से बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले निवेदन है आपसे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक नहीं किया है। पास ही बने घंटी के बटन को दबा दें, इससे हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकेगी। तो चलिए जान लेते हैं दो दिनों में क्या तिथि है, नक्षत्र क्या है, योग क्या बन रहे हैं और ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी हो रही है। 9 जनवरी शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि है और मृगशिरा नक्षत्र रहेगा। इस दिन ब्रह्म नाम का योग बन रहा है। ये गुरुवार का दिन है और इस दिन चंद्रमा मिथुन राशि में रहेंगे और सूर्य इस दिन धनु राशि में है, पूर्व साढ़ा नक्षत्र में। वहीं 10 जनवरी की बात करते हैं तो 10 जनवरी पूर्णिमा का दिन है, शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा है, पौष माह की, आर्द्रा नक्षत्र रहेगा, इंद्र नाम का योग बन रहा है और ये शुक्रवार का दिन है। चंद्रमा मिथुन राशि में ही है और सूर्य धनु राशि पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में ही है। ये ग्रह नक्षत्रों की स्थिति है। इसके अलावा 9 जनवरी इस दिन शुक्र का भी राशि परिवर्तन हो रहा, हो रहा है जो कि कुंभ राशि में होगा। और 10 जनवरी रात्रि में ग्रहण भी लग रहा है, चंद्र ग्रहण, जिसका सूतक दोपहर डेढ़ बजे से लग जाएगा। तो ग्रहों में काफ़ी परिवर्तन हो रहा है जिसका प्रभाव आपके ऊपर देखने को मिलेगा। सबसे पहले अगर हम चंद्रमा की स्थिति की बात करें तो चंद्रमा यहाँ आपके पांचवें भाव में है। पांचवें भाव में चंद्रमा मिले जुले रिजल्ट्स देते हैं और यहाँ आपको कई थोड़ी थोड़ी सावधानियां भी रखनी होंगी और आपके लिए ये जो दिन है ये बड़े अच्छे दिनों की शुरुआत लेकर भी आ रहे हैं। यानी आप अपने जीवन में इस दिन से 9 जनवरी से अपने जीवन में आप हर क्षेत्र में बदलाव देखने वाले हैं। और किस तरह के वो बदलाव होंगे? आप अपनी जान पहचान के जरिए अपने बिजनेस में या अपने सामाजिक जीवन में हर क्षेत्र में सफलता पाने वाले हैं और ये आप ही की काबिलियत के बल पर होगा। और अपने रिश्तों को बनाए रखने के लिए आपको अपने जीवन में बहुत से बदलाव भी इस समय करने होंगे। आपको नज़र आएंगे, आप देखिए कि आपके जो जीवन है, जो आपकी दिनचर्या है, उसमें कई तरह के बदलाव होते हुए नज़र आ रहे हैं। और ये जो बदलाव होंगे ये आपके लिए खुशियों के बदलाव होंगे। आप देखेंगे आपके जीवन में कई तरह की खुशियाँ और अचानक से ही वृद्धियाँ होनी शुरू हो गई हैं।
अगर आपका कुछ लोगों से विरोध चल रहा था, झगड़ा चल रहा था, वाद विवाद बना हुआ था, तो आप अपने कौशल से, अपनी वाणी से उनको आप इस समय हरा सकते हैं, यानी उन लोगों का विरोध भी समाप्त हो सकता है और अपना सारा काम आप ऐसी बातों से हटाकर अपने काम पर ध्यान लगा सकते हैं। अपना ध्यान आप विरोधियों पर से हटा सकते हैं और अपने काम पर लगा सकते हैं। और ये आपको सोच कर रखना है कि आपको उनसे आगे निकलना ही है, इसीलिए चुप बैठने की घड़ी तो ये बिल्कुल भी नहीं हो सकती, क्योंकि जब ग्रह नक्षत्र इतनी अच्छी स्थिति में हो तो आपको चुप तो बैठना भी नहीं चाहिए, अधिक से अधिक अपने कार्य पर ध्यान देना चाहिए। क्योंकि यहाँ 9 जनवरी की सुबह से ही आपके लिए शुक्र का परिवर्तन हो चुका है, जो कि आपके लगन में बैठ चुके हैं और ये भौतिक सुख साधनों के ग्रह हैं। लगन में बैठेंगे तो आपके लिए हर चीज़ को आसान कर देंगे, सुख सुविधाओं की उपलब्धि करा देंगे। बहुत ही शुभ समय आपके लिए शुरू हुआ है। खर्च भी आपके लिए होगा, लेकिन खर्च से आप घबराएंगे नहीं, आप अपने बजट को अच्छे से मैनेज करके चलेंगे और आपकी आमदनी का जो स्रोत है वो आपके लिए अच्छा रहेगा। आप अलग से कुछ आमदनी का जरिया भी ढूंढेंगे और खर्चे आप एक तो सोच समझकर आप खर्चे करें, दूसरों के ऊपर ज़्यादा खर्च करने से आपको इस समय बचना होगा, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि आप दूसरों के ऊपर इस समय ज़्यादा खर्च करना चाहें। आपकी जो काबिलियत है उसको निखारने का ये वक्त है और अपनी काबिलियत से आप अपने कामों को भी सरल बना सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में आपका जो सामंजस्य है उत्तम रहेगा और इस समय कुछ नए लोगों से मुलाकात भी आपकी होगी जो भविष्य के लिए आपके लिए लाभदायक रहेंगे। आप में आत्मविश्वास इस समय कूट कूट कर भरा होगा, बहुत अधिक कॉन्फिडेंट आप रहेंगे और इस कॉन्फिडेंस के चलते आपके जो भी विचार होंगे उनको महत्व दिया जाएगा। यदि आप इस समय विवाह योग्य हैं और शादी में बार बार रुकावटें आ रही हैं, रिश्ता तय नहीं हो पा रहा है, तो आप इन रुकावटों से अब परेशान बिल्कुल ना हो, क्योंकि आपके लिए अच्छा समय आया है और आपके लिए विवाह के योग बन रहे हैं। ये आपके शादी की सभी रुकावटों को ख़त्म करने वाले दिन होंगे और आपके लिए शादी के प्रस्ताव आएंगे, आपकी शादी भी पक्की हो सकती है और आने वाले कुछ समय में ही आपकी शादी भी हो सकती है। तो ये जो समय है ये बड़ा ही शुभ समय आपके लिए शुरुआत हो चुका है। तो ये आप 9 जनवरी के बाद से आपके जीवन में कई तरह की खुशियां प्रवेश करने वाली हैं। इस समय आप लोगों की सहायता करना भी चाहेंगे, लोगों की सहायता करने के लिए तैयार रहेंगे। और जो लोग पशुपालन से जुड़े हुए हैं, पशु से जुड़ा हुआ कोई कार्य करते हैं, तो उनको इस दौरान बहुत अधिक मुनाफा देखने को लगे मिलेगा। अचानक से धन लाभ के योग मिलेंगे और संतान प्राप्ति का योग आपके लिए बना हुआ है। अगर आप कोई भी कार्य शुरू करना चाहते हैं, नया कार्य करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप उस कार्य के बारे में उससे जुड़े लोगों से सलाह ज़रूर ले लें।
क्योंकि शुक्र का गोचर है, शुभ फल सुनिश्चित करने के लिए आपको अपने कार्य को सोच समझ कर करना है ताकि उसमें आप अच्छे से प्रॉफिट कमा सकें। तो सबसे पहले आप उस कार्य के बारे में जान लें, तब उसकी शुरुआत आप करें। जो लोग शादीशुदा हैं और जिनके पार्टनर दूर रहते हैं, वो देखेंगे कि इन दो दिनों में उनकी आश्चर्यजनक रूप से मुलाकात हो सकती है, आपका साथी आपसे मिलने आ सकता है या आप वहाँ जा सकते हैं। तो आप कहीं बाहर के लिए अगर अच्छी योजना बनाएँ तो आपको लिए बहुत अच्छा लगेगा। एक दूसरे के साथ अच्छा समय भी आप व्यतीत कर पाएँगे और आपका दिन कैसे बीत जाएगा इसका आपको पता भी नहीं चलेगा। तो ये आपके लिए अपने साथी से मिलने के लिए बड़ा ही अच्छा दिन है। अपने साथी के साथ मिलकर आप इस दिन का पूरा लाभ उठा सकते हैं। दोस्तों, ये जो है शुक्र आपके प्रथम भाव में आ रहे हैं, इसकी वजह से आपके अंदर 9 जनवरी से आकर्षण का प्रभाव बढ़ेगा। आपका जो व्यक्तित्व होगा वो निखर कर आएगा। पहला भाव होता भी है व्यक्तित्व का, मान सम्मान का भाव होता है। तो यहाँ आपका जो व्यक्तित्व होगा वो निखर कर आएगा, गजब का आकर्षक आपके अंदर होगा। आपकी जो बॉडी लैंग्वेज होगी वो प्रभावित करने वाली होगी। आप अपनी बातों से, अपनी बॉडी लैंग्वेज से लोगों को प्रभावित कर पाएँगे। धन संपत्ति की प्राप्ति होगी। प्रॉपर्टी, शेयर मार्केट में अगर आप निवेश करते हैं तो वहाँ से आप आपको लाभदायक स्थितियाँ बन रही हैं। आपका दाम्पत्य जीवन बेहद सुखद रहेगा और इस समय आपको सभी प्रकार के भौतिक सुख साधन तो प्राप्त होने ही होने हैं। ये समय आपके लिए, जैसा मैंने कहा, खर्चों के लिए होगा। खर्चे कैसे होंगे? आप अपनी लग्जरी लाइफ जीने के लिए ये खर्चे कर सकते हैं। तो अगर आप आप लग्जरी लाइफ जीने के लिए खर्च करते हैं तो सोच समझकर ही खर्च करें। ऐसा ना हो कि आप दिखावे के लिए कुछ ज़्यादा ही खर्चा कर जाएँ। तो इस बात को आपको ज़रूर ध्यान रखना होगा, क्योंकि इस समय आपकी जो आ, आपकी जो खुशी होगी वो खुद को इम्प्रूव करने में होगी, खुद को दिखाने में भी हो सकती है, जिसके लिए आप खर्चा करेंगे। तो अपने खर्चों पर कंट्रोल करने के लिए थोड़ा सा आपको ज़रूर संभलना होगा, अपने ऊपर आपको कंट्रोल ज़रूर रखना होगा, वरना आप ज़्यादा खर्चा कर जाएँगे और फिर आपको सोचना होगा कि आपने ऐसा क्यों किया। ये समय आपके भाई बहनों के लिए भी बहुत अच्छा है। आप अपने भाई बहनों का इच्छाओं की पूर्ति यहाँ कर पाएँगे और इस दौरान आपके भाई बहनों का विदेश जाने की प्रबल योग बना हुआ है। हो सकता है आपका छोटा या बड़ा जो भी भाई है, बहन है, उसके विदेश जाने की संभावना बनी हुई है। हो सकता है वो किसी कार्य के सिलसिले में जा रहा हो या फिर गवर्नमेंट उसको भेज रही हो, तो ये परिवार में खुशी का माहौल आपके लिए रहने वाला है। इस समय आप अपने अगर शादीशुदा हैं तो अपनी ससुराल के किसी फंक्शन में भी शामिल हो सकते हैं और यहाँ जाकर आपको काफ़ी खुशी भी महसूस होगी।
आपकी जो जिस भी कार्य क्षेत्र से आप जुड़े हुए हैं, उस कार्य में आपको अपने भाग्य का साथ मिलता हुआ दिखाई देगा और साथ ही अपने परिवार वालों का साथ मिलता हुआ भी दिखाई देगा। तो ये समय आपके लिए ऐसा होगा कि धन प्राप्ति के साथ साथ मान सम्मान की प्राप्ति भी होगी और आप अपने जीवन में आगे बस बढ़ते ही जाएँगे और बढ़ते, आगे बढ़ते जाएँगे तो आप खुशी भी होंगे और आप मानसिक रूप से भी स्वस्थ होंगे। अगर इन दो दिनों के स्वास्थ्य की बात करें तो ये समय आपके लिए स्वास्थ्य की दृष्टि से बेहद अच्छा समय है। लेकिन अगर जो बुज़ुर्ग लोग हैं, उनको अगर ऐसी आपको अंदर से कोई बीमारी ऐसी लग रही है कि आप बीमार हैं तो आप डॉक्टर के पास जाकर सलाह ज़रूर लें। सलाह मशवरा करें, हो सकता है वो आपका वहम हो या अगर है बीमारी तो उसका ट्रीटमेंट आप अच्छे से करें। लेकिन स्वास्थ्य संबंधी बीमारियाँ यहाँ आपके लिए कम दिखाई दे रही हैं। तो दोस्तों, इन दो दिनों को एंजॉय करें और आगे आने वाले दिनों को भी एंजॉय करें। बहुत अच्छा समय आपके लिए रहने वाला है। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को तो लाइक शेयर ज़रूर कर दें।